सुशांत सिंह राजपूत की मौत के बाद तो जिसे बॉलीवुड के गलियारे में कुछ अलग ही हवा चल रही है। कंगना रनौत सहित कई बॉलीवुड सेलेब्स ने बॉलीवुड में चलने वाले नेपोटिज्म को लेकर कई बातें कही। वहीं सोनू निगम ने भी एक वीडियो शेयर करते हुए म्यूज़िक इंडस्ट्री की असलियत को सबके सामने रखा था। सोनू ने अपनी इस वीडियो में T-Series के मालिक भूषण कुमार को कई बातें सुनाई थी और अब इसके बाद भूषण की पत्नी दिव्या खोसला कुमार अपने पति के सपोर्ट में उतरी हैं और उन्होंने एक लंबा चौड़ा ट्वीट सोनू के नाम लिखते हुए उन्हें थैंकलेस कहा है। दिव्या ने अपने ट्वीट में लिखा कि सोनू निगम, T-Series ने आपको इंडस्ट्री में ब्रेक दिया। अगर आपको इतनी ही खुन्नस थी भूषण से तो पहले क्यों नहीं बोले? आज पब्लिसिटी के लिए क्यों कर रहे हैं? आपके पिताजी के खुद मैंने इतने वीडियो डायरेक्ट किए हैं जिसके लिए वो हमेशा इतने शुक्रगुजार रहते थे, लेकिन कुछ लोग थैंकलेस होते हैं। आज बस हर कोई अपना अच्छा कैंपेन चलाने की कोशिश कर रहा है। मैं तो ये भी देख रही हूँ कि लोग झूठ और छल बेच रहे हैं अपने मजबूत कैंपेन से। सोनू निगम जैसे लोग जानते हैं कि दर्शकों के दिमाग से कैसे खेला जाता है। भगवान हमारी दुनिया को बचा लो। आपको बता दें कि सोनू निगम ने भूषण कुमार को लेकर कई बातें कही थी और उन्होंने कहा था कि भूषण कुमार, अब तो नाम लेना ही पड़ेगा मुझे, और अब तो तू तू कहने के लायक है। तूने गलत आदमी से पंगा लिया, तू भूल गया वो टाइम जब घर पर आकर तू कहता था मेरा एल्बम कर दो, सहारा श्री से मिला दो, भाई स्मिता ठाकरे से मिला दो, भाई बाल ठाकरे से मिला दो, भाई अबू सलीम से बचा लो, याद है ना। और अपने इसके पहले की वीडियो में भी सोनू निगम ने पूरी म्यूजिक इंडस्ट्री पर निशाना साधते हुए कहा था कि यहाँ न्यू कमर्स को बहुत परेशान किया जाता है, कई ऐसे कलाकार हैं जो आज भी बहुत प्रताड़ित होते हैं, उन्हें काम नहीं दिया जाता, एक गाने को 10-10 सिंगर से गवाया जाता है और कुछ बड़े लोगों के कहने पर लोगों के गाने रिलीज़ नहीं होते हैं। कुछ लोगों के हाथों में ताकत है और वो फैसला लेते हैं कि कौन काम करेगा और कौन नहीं। इस वीडियो के बाद जमकर बवाल मचा था और इसके बाद सोनू ने भूषण कुमार को भी कई बातें कहकर कई सारे आरोप लगाए थे और अब भूषण की पत्नी ने ट्वीट कर सोनू को जवाब दिया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.